क्या चुनाव से पहले ही INDIA गठबंधन से खौफ खा गई है BJP? यह आरोप लगाए हैं आम आदमी पार्टी के सांसद राघव चड्ढा ने। नमस्कार, मैं हूं मुस्कान और आप देख रहे हैं Khabari Lal. आज चंडीगढ़ में राजनीतिक माहौल अचानक से गर्म तब हो गया जब मेयर और डिप्टी मेयर के लिए चुनाव से ठीक पहले पीठासीन अधिकारी की तबीयत खराब हो गई। इसको लेकर आम आदमी पार्टी के सांसद राघव चड्ढा ने BJP पर चुनाव वजह करने का आरोप लगाते हुए कहा कि BJP चाहती है कि देश में नॉर्थ कोरिया जैसा माहौल बन जाए या देश को नॉर्थ कोरिया ही बनाना चाहती है। अब ये एक ऐसा चुनाव था चंडीगढ़ में मेयर पद के लिए, डिप्टी मेयर पद के लिए और सीनियर मेयर पद के लिए, और इस चुनाव में पहली बार INDIA गठबंधन दोनों साथ में थी, यानी कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने मिलकर BJP के खिलाफ एक कैंडिडेट उतारा था। इस चुनाव से पहले ही राजनीतिक पंडित यह दावा करते हैं कि ये जो कैंडिडेट है, क्योंकि चंडीगढ़ में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी दोनों का ही बढ़िया जनाधार चल रहा था और दोनों ही साथ आ गए, तो इन दोनों ने एक दूसरे के वोट भी नहीं काटे इस बार और सहमति से ही उम्मीदवार उतारा। इसलिए राजनीतिक पंडित यह दावा कर रहे हैं कि INDIA गठबंधन यानी कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी जो संयुक्त उम्मीदवार उतार रहे हैं, उसे जीतने की दावेदारी बहुत ज्यादा प्रबल है, उसे चांसेस जीतने के ज्यादा है। लेकिन इसी बीच राघव चड्ढा ने आरोप लगा दिया है कि ऐसा कैसे हो सकता है, जिस दिन चुनाव होना था यानी कि आज सुबह 11 बजे, उसी दिन पीठासीन अधिकारी की तबीयत खराब हो गई। तो राघव चड्ढा ने कहा कि भाजपा पहले चुनाव स्विच को बीमार करती है, फिर पीठासीन अधिकारी को बीमार करती है और फिर चुनाव रद्द करती है। यह साफ दिखता है कि भाजपा INDIA गठबंधन से डर गई है। और वहीं जब दोनों की दोस्ती सामने आई और दोस्ती का मामला पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट तक पहुंच चुका है, तो आम आदमी पार्टी और उसका कहना है कि कोर्ट तय करे कि पीठासीन अधिकारी अगर बीमार पड़ जाते हैं तो दूसरे अधिकारी की वहां पर जिम्मेवारी लगा दी जाए। यह चुनाव की डेट निर्धारित है क्योंकि आज चुनाव होने थे, इसलिए क्योंकि अधिकारी बीमार पड़ गए, चुनाव कैसे कैंसिल हो सकते हैं। इसके साथ साथ आम आदमी पार्टी ने कहा कि BJP अब उस बच्चे की तरह व्यवहार कर रही है जिसे पता है कि अब वो हार रहा है, तो क्रिकेट के मैदान में से अपना बैट लेकर साथ चला जाता है और कहता है कि अब मैम तभी शुरू होगा जब वो बैट लेके आएगा। इसके अलावा कांग्रेस नेता पवन बंसल ने कहा कि अगर अलोकतांत्रिक तरीके से BJP इस तरह से काम कर रही है तो बेहद शर्मनाक है। वहीं BJP का कहना है कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिलकर माहौल खराब कर रही है, लेकिन जो दलील आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दे रही है वो तो बिल्कुल सही है। जिस दिन चुनाव की तारीख रखी गई थी उसी दिन चुनाव होने भी चाहिए थे। अब कहा जा सकता है कि अधिकारी बीमार पड़ गए तो दूसरे अधिकारी के जरिए चुनाव करवाए जाएं, लेकिन इस बात पर कोई भी अमल नहीं हो पा रहा, चुनाव कैंसिल होते हैं। तो क्या वाकई में यह डर गई है? तो क्या हम कह सकते हैं कि जो सरकार है वो डर के माहौल की वजह से ऐसा व्यवहार कर रही है, जिसकी वजह से दबाव में आ गई और साथ में BJP कहीं ना कहीं INDIA गठबंधन की जीत ना हो जाए, क्योंकि अगर इंडिया गठबंधन की जीत जाती है, जिसकी संभावनाएं बहुत ज्यादा प्रबल थी, तो बहुत बड़ी किरकारी BJP में आ जाती है। इंडिया गठबंधन का संयुक्त उम्मीदवार पहली बार चंडीगढ़ में मेयर चुनाव में उतारा गया है। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाएं। मैं हूं मुस्कान, धन्यवाद।